नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका fine knowledge hindi चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं पिरामिड के रहस्यों के बारे में, जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। आज से चार से पाँच हजार वर्ष पूर्व दुनिया के हर कोने में लगभग एक ही काल में पिरामिड बनाए गए। ये वही काल था जबकि मिस्र में पिरामिड बने थे। ये वो काल था जबकि Egypt, Sumeria, Babylonia, Mesopotamia, Assyria, Mehrgarh, Saindhav, पारस्य आदि प्राचीन सभ्यताएं अपने विकास के चरम पर थीं। हम यहाँ बात सिर्फ मिस्र के पिरामिड की नहीं करेंगे, बल्कि दुनिया भर के पिरामिड के रहस्यों को बताने के साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि आखिर क्या है पिरामिड के चमत्कार। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन रहस्यों के बारे में। स्वास्तिक है पिरामिड का प्रतीक। स्वास्तिक का आविष्कार आर्यों ने किया और पूरे विश्व में यह फैल गया। लेकिन क्या आप जानते हैं कि स्वास्तिक अपने आप में एक पिरामिड है? एक कागज़ का स्वास्तिक बनाइए, फिर उसकी चारों भुजाओं को नीचे की ओर मोड़कर बीच में से पकड़िए। इसे करने पर यह पिरामिड के आकार का दिखाई देगा। हिंदू धर्म में स्वास्तिक को शक्ति, सौभाग्य, समृद्धि और मंगल का प्रतीक माना जाता है। घर के वास्तु को ठीक करने के लिए स्वास्तिक का प्रयोग किया जाता है। स्वास्तिक के चिन्ह को भाग्यवर्धक वस्तुओं में गिना जाता है। स्वास्तिक के प्रयोग से घर की नकारात्मक ऊर्जा बाहर चली जाती है। उत्तर और दक्षिण गोलार्ध। पिरामिड पर शोध करने वाले वैज्ञानिकों का कहना है कि सभी पिरामिड उत्तर दक्षिण एक्सिस पर बने हैं, अर्थात उन सभी को उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध के प्रभाव को जानकर बनाया गया है। इसका भूचुंबकत्व एवं ब्रह्मांड तरंगों से विशिष्ट संबंध है। उत्तर दक्षिणी गोलार्ध को मिलाने वाली रेखा पृथ्वी की चुंबक रेखा है। चुंबकीय शक्तियां विद्युत तरंगों से सीधी जुड़ी हुई हैं, जो ये दर्शाती हैं कि ब्रह्मांड में बिखरी मैग्नेटोस्फीयर में विद्यमान चुंबकीय किरणों को संचित करने की अभूतपूर्व क्षमता पिरामिड में है। यही किरणें एकत्रित होकर अपना प्रभाव अंदर विद्यमान वस्तुओं या जीवधारियों पर डालती हैं। इन निर्माणों में ग्रेनाइट पत्थर का उपयोग भी सूक्ष्म तरंगों को अवशोषित करने की क्षमता रखता है। इससे यह सिद्ध होता है कि प्राचीन लोग इसके महत्व को जानते थे। मतलब ये कि पिरामिड में रखी हुई वस्तु या जीव की गुणवत्ता और उम्र में इसका कोई फर्क नहीं पड़ता होगा। बदल जाता है पिरामिड में रखी हुई वस्तुओं का गुणधर्म। विशेषज्ञों के अनुसार पिरामिड की आकृति उत्तर दक्षिण अक्ष पर रहने की वजह से ये ब्रह्मांड में व्याप्त ज्ञात व अज्ञात शक्तियों को स्वयं में समाहित कर अपने अंदर एक ऊर्जा युक्त वातावरण तैयार करने में सक्षम है, जो जीवित या मृत, जड़ व चेतन सभी तरह की चीज़ों को प्रभावित करता है। घरेलू पिरामिड का शुभारंभ फ्रांसीसी वैज्ञानिक मॉसियर बॉक्सी के प्रयोग के साथ हुआ। माना जाता है कि किसी भी प्रकार के पिरामिडों में रखी वस्तुओं के गुणधर्म में बदलाव आ जाता है, अर्थात यदि किसी प्रकार के छोटे बड़े लकड़ी या मात्र कागज के पिरामिड में कोई खाद्य सामग्री रखी जाए तो उसके गुणों में बदलाव आ जाएगा, वो बहुत देर तक सड़ने से बची रहेगी। इसी कारण से प्राचीन लोग अपने परिजनों के शवों को पिरामिड में रखते थे। प्रयोग के लिए बताया जाता है कि जिस चीज को छोटे बड़े पिरामिड के अंदर रखना हो उसे आधार से करीब दो से तीन इंच की ऊंचाई पर पिरामिड के मध्य में रखकर अच्छे परिणाम प्राप्त किए जा सकते हैं। पिरामिड के अंदर मध्य क्षेत्र में रखी चीजों पर पिरामिड का जादुई प्रभाव सबसे अधिक पड़ता है। ये क्षेत्र पिरामिड के मध्य में उसकी कुल ऊंचाई का एक तिहाई ऊंचाई पर स्थित होता है। पिरामिड की सही दिशा का निर्धारण बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसका इस्तेमाल करते समय पिरामिड को उत्तर दक्षिण दिशा में रखना आवश्यक है। अगर गलती से पिरामिड की सही दिशा में रखकर इस्तेमाल ना किया जाए तो उसमें बैठने वाले को सरदर्द हो सकता है। इस संदर्भ में अनुसंधान कर रहे चिकित्सा विशेषज्ञों का कहना है कि सिर दर्द और दांत दर्द के रोगी को सही दिशा में रखे पिरामिड के अंदर बिठाने पर वे दर्द मुक्त हो जाते हैं। पेड़ पौधों पर भी पिरामिड के प्रभाव के अध्ययन से भी निष्कर्ष सामने आए हैं। एक ही प्रकार के पौधों को अंदर तथा बाहर के वातावरण में रखने पर पिरामिड के अंदर वे कहीं ज्यादा तेजी से पनपते हैं। उसकी ऊर्जा तरंगे वनस्पतियों की वृद्धि पर सूक्ष्म एवं तीव्र प्रभाव डालती हैं। पिरामिड के अंदर रखे जल को पीने वाले पाचन संबंधी रोग से कुछ हद तक मुक्ति पाते देखे गए हैं। यही जल जब त्वचा पर लगाया जाता है तो झुर्रियां मिटाने में लाभ मिलता है। घावों को जल्दी भरने में भी इस जल का उपयोग किया जाता है। दूसरी ओर पिरामिड के अंदर बैठकर ध्यान साधना करने वाले साधकों पर भी कुछ प्रयोग परीक्षण हुए हैं। पाया गया है कि इसके अंदर बैठने पर तनाव से सहज छुटकारा मिल जाता है और शरीर में एक नई स्फूर्ति के संचार का अनुभव होता है। पिरामिड के अंदर किसी तरह की आवाज़ या संगीत बजाने पर बड़ी देर तक उसकी आवाज़ गूंजती रहती है। इससे वहां उपस्थित लोगों के शरीर पर विचित्र प्रकार का कंपन पैदा होता है जो मन और शरीर दोनों को शांति प्रदान करता है। बीजों को बोने के पहले अगर थोड़ी देर के लिए पिरामिड के अंदर रख दिया जाए तो वे जल्दी और अच्छी तरह से अंकुरित होते हैं। बीमार और सुस्त पौधों को भी पिरामिड द्वारा ठीक किया जा सकता है। मिस्र के पिरामिडों की तरह दुनिया में कई जगह पिरामिड बनाए गए हैं। हालांकि मिस्र जैसे पिरामिडों का निर्माण आज भी संभव नहीं है। आज तक वैज्ञानिक व इतिहासविद इस अबूझ पहेली को नहीं जान पाए हैं कि पिरामिड के निर्माण में किस तरह की तकनीक और सामानों का प्रयोग किया गया था। ये अचरज की बात है कि हजारों साल बाद तक भी ये पिरामिड सुरक्षित हैं और इनकी चमक बरकरार है। खैर, आप जानिए आधुनिक समय में कहां-कहां बने हैं पिरामिड। लास वेगास में चार हज़ार कमरों वाले होटल लक्सर को पिरामिड की शक्ल दी गई है। पेरिस के लॉवरे में शीशे का इस्तेमाल करते हुए पिरामिड बनाए गए हैं। कजाकिस्तान में दो सौ तीन ऊंचे पिरामिडों का निर्माण कराया गया है। भारत के पूना में ओशो आश्रम में ध्यान के लिए दो विशालकाय पिरामिड बनाए गए हैं। भारत के असम में भी हैं पिरामिड। असम के शिवसागर जिले में चार डीओ में हैं अहोम राजाओं के विश्व प्रसिद्ध उनतालीस कब्रें।
इस क्षेत्र को मोइडम कहा जाता है। बताया जाता है कि उनका आकार भी पिरामिड नुमा है और उनमें रखा है अहोम राजाओं का खजाना। अहोम राजाओं का शासन बारह सौ छब्बीस से लेकर अठारह सौ अट्ठाईस तक रहा था। उनके शासन का अंत होने के बाद उनके खजाने को लूटने के लिए मुगलों ने कई अभियान चलाए, लेकिन वो सफल नहीं हो पाए। कहते हैं कि इस खजाने को प्राप्त करने के लिए सबसे पहले मुगलों ने प्रयास किए। सेनापति मीर जुमला ने उनकी कब्रों की खुदाई करवाना शुरू कर दिया। उसने वहां स्थित कई मोइडमों को तहस नहस करवा दिया, लेकिन हमले के चंद दिनों बाद ही मीर की रहस्यमयी तरीके से मौत हो गई। इसके बाद अंग्रेज ने भी इस कब्र को खोदकर यहाँ के रहस्य को जानने का प्रयास किया, लेकिन उनकी भी मौत हो गई। फिर एक बार म्यांमार के सैनिकों ने हमला कर कब्र के खजाने को लूटने का प्रयास किया, लेकिन उनको खून की उल्टियां शुरू हो गईं और वे भी सब मारे गए। उनतालीस अहोम शासक इन पिरामिडों में बनी कब्रों में चिर निद्रा में सो रहे हैं। इन राजाओं को जिसने भी जगाने की कोशिश की उसको मौत की नींद सोना पड़ा है। दोस्तों, इन मोइडमों पर बार बार आक्रमण करने के साथ इनसे कई बार छेड़खानी की गई। जिसने भी उन कब्रों पर बर्बादी की लकीर खींची, मौत ने उसे गले लगा लिया। लेकिन कुछ लोग मानते हैं कि मोइडम की कब्रों में बेशुमार खजाना था, जिसको लूटने की चाहत से लोग आते थे और लूट कर चले जाते थे। लूट के माल के बाद खजाने को लेकर आपस में ही झगड़ा करके मर जाते थे। इस तरह यहाँ रखा सोना पहले मुगलों, फिर अंग्रेजों और फिर बर्मा के सैनिकों ने लूट लिया। मिस्र के पिरामिड। जब भी पिरामिड की बात आती है तो मिस्र या egypt के पिरामिडों की ज़्यादा चर्चा होती है। ऐसा क्यों? क्योंकि वे अभी तक अच्छे से संरक्षित हैं, जबकि भारत, चीन और मध्य एशिया के पिरामिड तो युद्ध में तबाह हो गए। दरअसल मिस्र के पिरामिड पुरानी खो गई सभ्यता के तीर्थ हैं, जो अब मकबरे में बदल गए हैं। मिस्र में एक सौ अड़तीस पिरामिड हैं और काहिरा के उपनगर गीजा में तीन। हालांकि जमीन में अभी भी इतने ही और पिरामिड दबे हुए हैं। गीजा का ग्रेट पिरामिड ही प्राचीन विश्व के सात अजूबों की सूची में शामिल है। ये पिरामिड चार सौ पचास फुट ऊंचा है। लगभग चार हजार वर्षों तक ये दुनिया का सबसे ऊंची संरचना बना रहा है। अमेरिका में पिरामिड। अमेरिका की प्राचीन माया सभ्यता ग्वाटेमाला, मेक्सिको, होंडुरास तथा युकाटन प्रायद्वीप में स्थापित थी। ये एक कृषि पर आधारित सभ्यता थी। दो सौ पचास ईस्वी से नौ सौ ईस्वी के बीच माया सभ्यता अपने चरम पर थी। यूं तो इस इलाके में ईसा से दस हज़ार साल पहले से बसावट शुरू होने के प्रमाण मिले हैं और अठारह सौ साल ईसा पूर्व से प्रशांत महासागर के तटीय इलाकों में गांव भी बसने शुरू हो चुके थे। लेकिन कुछ पुरातत्वों का मानना है कि ईसा से कोई एक हज़ार साल पहले माया सभ्यता के लोगों ने अनुष्ठानिक इमारतें बनाना शुरू कर दिया था और छह सौ साल ईसा पूर्व तक बहुत से परिसर बना लिए थे। सन दो सौ पचास से नौ सौ के बीच विशाल स्तर पर भवन निर्माण कार्य हुआ और शहर भी बसे। उनकी सबसे उल्लेखनीय इमारतें पिरामिड हैं, जो उन्होंने धार्मिक केंद्रों में बनाई। लेकिन फिर सन नौ सौ के बाद माया सभ्यता के इन नगरों का हाल बुरा होने लगा और नगर खाली हो गए। भारत में पिरामिड। रेखा गणित का जन्म भारत में हुआ था। यदि सिंधु घाटी की सभ्यता बची रहती तो निश्चित ही हमें पिरामिडों के बारे में खोज करने की ज़रूरत नहीं होती। बलूचिस्तान से लेकर कश्मीर और कश्मीर से लेकर नर्मदा गोदावरी के तट भव्य मंदिरों और महलों का मध्यकाल में जो विध्वंस किया गया उसके अब अवशेष नहीं बचे हैं। कैलाश पर्वत एक पिरामिड नुमा पर्वत ही है। उसे देखकर ही प्राचीन काल में हिंदुओं ने अपने मंदिरों, महलों आदि की स्थापना की थी। सनातन धर्म के मंदिरों की छत पर बनी त्रिकोणीय आकृति उन्हीं प्रयोगों में से एक है जिसे वास्तुशास्त्र एवं वैज्ञानिक भाषा में पिरामिड कहते हैं। ये आकृति अपने आप में ही अद्भुत है। यदि आप प्राचीन काल के मंदिरों या आज के दक्षिण भारतीय मंदिरों की रचना देखेंगे तो जानेंगे कि सभी कुछ कुछ पिरामिड नुमा आकार के होते थे। दक्षिण भारत के मंदिरों के सामने अथवा चारों कोनों में पिरामिड आकृति के गोपुर इसी उद्देश्य से बनाए गए हैं कि व्यक्ति को उससे भरपूर ऊर्जा मिलती रहे। ये गोपुर एवं शिखर इस प्रकार से बनाए गए हैं ताकि मंदिर में आने जाने वाले भक्तों के चारों ओर ब्रह्मांडीय ऊर्जा का विशाल एवं प्राकृतिक आवरण तैयार हो जाए। आप जानते हैं कि ऋषि मुनि की कुटिया भी उसी आकार की होती थी। प्राचीन मकानों की छतें भी कुछ उसी तरह होती थी। आज भी ग्रामीण क्षेत्रों के घर पिरामिड नुमा ही पाए जाते हैं। हालांकि जानकार लोग कहते हैं कि आज से लगभग पाँच हजार साल पहले जब मिस्र में पिरामिडों का निर्माण हुआ तब भारत में सर्वत्र विशालकाय तुंग वृक्षों वाले वन थे तथा तत्कालीन भारत की जलवायु पूर्णतः संतुलित, उत्तम तथा आरोग्यप्रद थी। इस कारण भारत में पिरामिड बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ी। इसके विपरीत मिस्र के गर्म रेगिस्तान में वृक्षावली तथा जल के अभाव की स्थिति में पिरामिड बनाने के अलावा कोई चारा नहीं था। पिरामिडों में ही शव क्यों रखे जाते थे? पिरामिडों की ऊंचाई पर रखे शव आज भी अविकृत हैं। पिरामिड में प्रकाश, जलवायु तथा ऊर्जा का प्रवाह संतुलित रूप में रहता है, जिसके चलते कोई भी वस्तु विकृत नहीं होती। इसलिए वे अपनी कब्रों को पिरामिड नुमा बनाते थे और इसको इतना भव्य आकार देते थे कि वो हजारों वर्ष तक कायम रहे। इस प्रकार पिरामिड विद्या अमरता की विद्या है। प्रतिदिन कुछ समय तक पिरामिड में रहने से व्यक्ति की बढ़ती उम्र रुक जाती है। मिस्र के पिरामिडों पर आज भी शोध जारी है। हर बार यहाँ नए रहस्यों का पता चलता है। समय समय पर दुनिया भर के इंजीनियर और वैज्ञानिक पिरामिड और ममी से जुड़े रहस्यों को समझने के लिए शोध करते रहते हैं। हालांकि मिस्र के विश्व प्रसिद्ध गीजा के पिरामिड के अंदर क्या है ये जानने में अभी और समय लगेगा। इसके अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं है। इसलिए गीजा के पिरामिड ही नहीं, दुनिया भर का हर पिरामिड अभी तक रहस्य की चादर में लिपटा हुआ है। तो दोस्तों, आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।